एक्जिट पोल भी सामने आ गए हैं, एक्जिट पोल में महागटवंधन को बढ़त है, संभावित सरकार का समीकरण भी महागटवंधन के पक्ष में है, लेकिन इस एक्जिट पोल को लेकर सियासत भी तेज हो गई है, आरजेडी हो या कॉंग्रेस दोनों एक्जिट पोल से लेकिन उन्हें भरोसा बड़ी जीत का है वहीं एंडिये को उम्मीद है कि जनता ने उन्हें बंपर समर्थन दिया है जो दस नवंबर को नजर आएगा जेडियू के तीर से पटना में खिलेगा कमल या फिर लेफ्ट के पंजे से पटना में जलेगा लाल्टें बिहार के सियासी दंगल से कौन होगा एगजिट चुनाओ खत्म होने के साथ ही एगजिट पोल जारी कर दिये गए हैं तमाम चैनल्स पर आये एगजिट पोल में महागटवंदन को बढ़त मिली है तो इंडिये के लिए नुकसान की संभावनाद जताई गई है हलाकि परिणाम दस नौवंबर को आएगा लेकिन एगजिट पोल को लेकर सियासत जरूर गर्मा गई है बिजेपी जीत का दावा कर रही है तो आरजेडी को बंपर जीत का अनुमान है जो गरीब की जोपडियों के वोट है वह एगजिट पोल में परिलक्षित नहीं होता है और यह जो 40 प्रतिशत हमारे गरीब जो है वह पूरे के पूरे तौर पर NDA गट बंदन के साथ है सरकार पुर्ण बहुमत दोत्याई के बहुमत से बन रही है बिहार अपने मुद्दों से ठिका नहीं बिहार ने देश को एक दिशा दे दिये और यकिन मानिये एगजिट पोल कुछ भी कहें उपर दिखाया है नीचे दिखाया है लेकिन बिहार के लोगों ने अपनी सरकार चुनली है दस नौवंबर को एक युवा जोशिले सरकार का गठन होगा और मुद्दों पे उसी दिन से काम करना शुरूर है बिजेपी सीरे से एगजिट पोल को खारिज कर रही है तो कांग्रेस भी एगजिट पोल से इत्तिफाक नहीं रख रही है लेकिन एगजिट पोल से कांग्रेस और आरजडी खुश जरूर है एक्जिक पोल है फाइनल रिजल्ट दस को आना है उसके बाद ही इस पर बात होगी क्योंकि हमारे वोटर तो साइलेंट हैं घरों में रहते हैं और पढ़ाई लिखाई करते हैं अपना काम करती हैं महिलाएं अपने बच्चों की देखवाल करती हैं कॉंग्रेस गठ बंधन पूर्ण बहुमत से अधिक सीटों पर जीतने जा रही है हम कमपरटबल मैजरिटी से सरकार बनाएंगे और जो वादे हमने जनता से किये हैं एके करके उन वादों को इंप्लिमेंट करेंगे एक्जिट पोल में महा गठ बंधन को भाले बढ़त हो लेकिन ये तो एक्जिट है एक्चुल परिणाम तो दस नौंबर को आएगा तब जाकर पता चलेगा कि एक्जिट एक्चुल है या फिर फसाना तब तक धहर रखिए इंतजार किजिए विरुर्पोर्ट जी मीडिया एक्जिट पोल में महा गठ बंधन को बढ़त मिली हुई है लेकिन एक्चुल परिणाम अभी बाकी है इसे लेकर सियासी बयानवाजी का दौर जारी है पूरों सीम जितना माजी ने एक्जिट पोल को सिरे से खारिज कर दिया तो बीजेपी को लगता है कि नतीश की अगव पर लंगे पक्ष्मिरों इस वार भी जो दिया है हम समझते हैं बास्तविक्ता से बहुत दूर है हर हालत में इंडिया की सरकार बनने जा रहे हैं उसमें यह लग रहा है कि कांटे की बहुत ज्यादा टकर है लेकिन मेरा जहां तक विस्वास है कि हम लोग सत्ता में रहेंग में हम लोग हारने नहीं जा रहे हैं सरकार हमारी ही बनेगी लोगों में जो रुजहान था उसका जो रिस्पोंस था उससे पहले ही थिया हम लोग आसावान थे रियल्थ हम लोग के अनकूल होगा और आप लोग का एक्जिट